प्रथम तहलका न्यूज प्रफद दिलाने को लेकर भी ग्यांचंद गुपता ने जानकारी साजा की उन्होंने कहा कि पंच्छुला में मेर और पार्षद विकास करेंगे इसकी बड़ी ख़बर हम आपको बता दे जो चंडीगर से आ रही है जहां हर्याना विदान सभा स्पीकर ग्यांचंद गुपत ने पंच्छुला में सेवन ए को लेकर जानकारी साजा की उन्होंने कहा कि पंच्छुला में मेर और पार्षद विकास करेंगे इसकी बड़ी ख़बर हम आपको बता दे जो चंडीगर से आ रही है जहां हर्याना विदान सभा स्पीकर ग्यांचंद गुपता ने सेवन ए को निश्चित तोर पर देखे 7A का मुद्दा एक पंच्कुला जिला के लोगों के लिए एक एहम मुद्दा है जो छोटे छोटे प्लॉट होड़र्स है या जिन्होंने मकानों की छोटे छोटे रिजिस्ट्रियां करानी है उनको भी इसके कारण कुछ तकलीफ हाई है लेकिन सर अनाथराइज कालोनीज डिवेल्प हो रही है उन अनाथराइज कालोनीज ना डिवेल्प हों रेगुलर वे से जो सरकार की चार्जिस है वो भर करके वो डिवेल्प हों ताके हैफजर्ड ग्रोथ जो हो रही है उसको रोका जा सके 7A का मकसद यही है केवल के पंच्कुला जो एक developing city है, planned city है, उसके अंदर planned growth हो, उसी को लेकर कि 7A का जो धारा यहां पर लगाए गई है, तो इसको आगे को विचार है सब्सक्राइए, हाँ देखे, मैंने आदनी मुख्यमंतरी जी से बात किया है, कि हम छोटे छोटे जो plot holders हैं, या जो अपनी जिनकी व्यक्तिगत ग के लिए जल्दी ही सरकार निल्ने करेंगी. पंचकुला को जो एक बहुमत से जिता करके भीजा है, पंचकुला के अंदर भारते जिनता पार्टी की जीत जो है, एक साल में दूसरी बार ये दूसरा टेस्ट था, जिसमें हम सफल हुए हैं, और मैं समझता हूँ कि जो हमारे ग्यारा पार से चुन करके हैं, नौ बीजे इसके साथ ही भी हैं, उनको लेकर के पंचकुला का विकास अच्छे डंग से हो, हमारा एक ही टार्गेट है, एक ही मकसद है, उसके अंदर सब लोग साथ लगेंगे तो बहुत अच्छा होगा, दूसरा कल मैं समस्ता हूँ के कल सायम साड़े तीन बजे, जो ने चुने गए मेयर और पार्षदों को ओथ जो दिलाई जाएगी, वो पी डवली डी रेस्ट हाउस जो सेक्टर एक के अंदर है, पंचकुला में, वहाँ पर उनको यह ओथ होगी, और उसके पश्चाथ जो आगे की प्रक्रिया है, चाहे, वो सीनिर डिप्री मेयर, डिप्री मेयर, वो ब में जाएगी, जाएगी